मध्यप्रदेश के हरदा जिले में इन दिनों बिजली आपूर्ती की विवस्था बदहाल है रहट गाउं तहसील अंतरगत वनांचल के 15 से 20 गाउं में ऐसी स्थिती है कि विगत 15 दिनों से क्षेत्र में विद्युत आपूर्ती ना के बराबर है वहीं कम बूल्टेश के कारण मोटरे वगघरों की लाइटे नहीं जल पा रही है गौरतलब है कि वनवासियों ने पावर हाउस कंट्रोल रूम संपर्क किया और उन्होंने विद्युत आपूर्ती बंद होने की जानकारी दी और विद्युत व्यवस्ता शीग्र बहाल करने की बाद भी कही है लेकिन पावर हाउस में मौझूदा कर्मी द्वारा ना तो शिकायत दर्ज की गई और नहीं विद्युत आपूर्ती बहाल हो सकी और नहीं विद्युत कर्मियों द्वारा संबंद में कोई भी प्रयास किये गए